चलो अब मैं दिखा देता हूँ cg board कक्षा 10वीं वालों को भी पेपर दिखा देता हूँ। तो ये सामाजिक विज्ञान का पेपर है, अर्धवार्षिक पेपर का, ठीक है। तो अर्धवार्षिक पेपर का सामाजिक विज्ञान का पेपर है। यहाँ पे आप देखो पूर्णांक है 80 नंबर का, समय 3 घंटे का है। अब इसमें जितने भी प्रश्न दिए हुए हैं, ठीक है, ये ब्लूप्रिंट को ध्यान में देख, ध्यान में रखते हुए नहीं बनाया गया है। तो आपके जो वार्षिक पेपर है उसमें जो क्वेश्चन आएंगे उसमें 5 नंबर का वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएगा, 5 नंबर का रिक्त स्थान आएगा और 5 नंबर का सही जोड़ी मिलावा आएगा। तो इस तरह से टोटल 15 नंबर के क्वेश्चन आपको उस तरह से देखने को मिलेगा जो मैं भी बता रहा हूँ वो, ठीक है। और बाकी जो प्रश्न है वो आपको इस तरह से जैसे यहाँ पे है इसी तरह से देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो टोटल 28 है, उसमें आपको टोटल क्वेश्चन जो देखने को मिलेगा उसमें आपको सिर्फ 18 क्वेश्चन देखने को मिलेगा टोटल, ठीक है। और ये टोटल रहेगा, टोटल 75 नंबर का आएगा, यहाँ पे 80 नंबर का है। तो अर्धवार्षिक पेपर में हालांकि 80 नंबर का पेपर दे दिया गया है, लेकिन आपका जो पेपर मेन पेपर सेट रहेगा वो पचहत्तर नंबर का आएगा। तो देख लो यहाँ पे कौन-कौन से प्रश्न हैं। यहाँ पे अर्धवार्षिक पेपर में कम से कम आप लोगों की कम से कम तैयारी तो है या नहीं ये चेक कर सकते हो, ठीक है। तो ये, तो यहाँ पे देखो संसाधन किसे कहते हैं, फिर अपशिष्ट किसे कहते हैं, ये बहुत आसान आसान प्रश्न है। बंजर भूमि किसे कहते हैं, ये भी बहुत आसान प्रश्न है। वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन किसे कहते हैं, ये भी आसान है। भूजल क्या है, ये भी आसान प्रश्न है। खनिज किसे कहते हैं, ये भी आसान है। परत परती भूमि किसे कहते हैं, ये भी आसान प्रश्न है। देखो बहुत ही आसान प्रश्न है। अब देखो संसाधन किसे कहते हैं, मैं कुछ प्रश्नों का आंसर ऐसे ही आपको बता देता हूँ, ठीक है। संसाधन किसे कहते हैं? संसाधन हम उन चीज़ों को कहते हैं जिन्हें हम अपनी दैनिक जीवन में उपयोग में लाते हैं, ठीक है। वो सब के सब क्या है, संसाधन। जैसे कि आप पानी पीते हो वो आपके लिए संसाधन है। आप खाना खाते हो, मतलब जो पैदावार कर, जो जैसे कि चावल का पैदावार करते हैं तो वो भी क्या है, वो आपके लिए संसाधन है। मतलब हम जितनी भी वस्तुओं का उपयोग करते हैं वो सब के सब क्या है, संसाधन है, ठीक है। अपशिष्ट किसे कहते हैं? तो अपशिष्ट किसे कहोगे? अपशिष्ट जो खराब प्रोडक्ट होते हैं, जो खराब चीज़ है, उसे हम क्या कहते हैं, अपशिष्ट कहते हैं। सीधी सी बात है, अपशिष्ट का मतलब होता है खराब चीज़ों से, ठीक है। खराब चीज़ जैसे कि प्लास्टिक का बोतल अपशिष्ट में आएगा, क्यों? क्योंकि आप उसे दोबारा उपयोग, अगर उपयोग करें तो ठीक है, लेकिन उपयोग नहीं करें और कचरा पेटी में फेंक दे, गंदगी जगह में या गंदा चीज़ है वो, तो वो क्या है, वो आपके लिए अपशिष्ट है। समझ में आ गया अपशिष्ट का मतलब। फिर यहाँ पे देखो बंजर भूमि किसे कहते हैं, ऐसी भूमि जिसमें फसल पैदावार नहीं किया जा सकता उसे बंजर भूमि कहते हैं। फिर यहाँ पे वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन किसे कहते हैं, तो वैकल्पिक ऊर्जा संसाधन वे संसाधन है जिसे यहाँ पे वैकल्पिक, एक सेकंड ना, वैकल्पिक का मैं भूल रहा हूँ, चलो इसको बाद में देख लेंगे। भूजल, भूजल क्या है? भूजल मतलब जमीन के अंदर वाला जल है, उसे भूजल कहते हैं। खनिज किसे कहते हैं? खनिज जो जमीन के अंदर से खोद के निकाला जाता है उसे खनिज कहते हैं, सीधी सी बात है, ठीक है। खनिज को इंग्लिश में हम मिनरल भी बोलते हैं। परती भूमि किसे कहते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, बहुत आसान आसान प्रश्न है। चलो आगे देख लो, यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न है। फिर है त्रिदेशी संधि किन किन देशों के मध्य हुई थी, ठीक है। सार्वजनिक सुविधाएं किसे कहते हैं, मुद्रा क्या है, साख किसे कहते हैं, बजट क्या है। इसमें से मैं कुछ प्रश्नों को उत्तर ऐसे ही बता सकता हूँ, यहाँ भी मुझे इनमें भी पता है, ठीक है। इसके बाद देखो फसल चक्रीय चक्रीकरण को समझाइए, वन भूमि किसे कहते हैं। आप लोग बना के देखना सारे प्रश्नों को, फिर आपको मैं दीर्घ उत्तरी दिखा देता हूँ। कर किसे कहते हैं, प्रकारों सहित वर्णन कीजिए, बैंक के कार्यों का वर्णन कीजिए, प्रथम विश्व युद्ध के कारणों पर प्रकाश डालिए, खनन प्रक्रिया के दुष्प्रभाव का वर्णन कीजिए, फिर भूमि निम्नीकरण के कारण व संरक्षण के उपाय बताइए, भूमंडलीकरण के बारे में बताइए, ठीक है। इसी तरह से देखो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी दिया हुआ है, तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखो इसमें भी बहुत सरल सरल प्रश्न दिए हुए हैं। तो ये सारे प्रश्न आप लोग कम से कम ट्राई करना बना के, ठीक है, बिना देखे बनाने की ट्राई करना। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि यही प्रश्न पत्र आपके एग्जाम में आएगा अभी के में, लेकिन बाई चांस है कि इनमें से कुछ प्रश्न आने की संभावना हो सकती है, ठीक है। तो आप लोग सभी प्रश्नों को देख लेना एक बार।